Hello everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs। आज के सेशन में हम लोग testing and maintenance of electrical machines के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट MCQs और Theory डिस्कस करने वाले हैं। ये ऐसा काफ़ी इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है गाइस, जो आपको आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा आपको बूस्टअप दिला सकता है मार्क्स में। जैसे कि uppcl JE के एग्जामिनेशन हो, हमने देख चुके हैं कि 2021 में जो भी पेपर पैटर्न पूछा था उसमें काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक से क्वेश्चन पूछे थे। ये आपकी हर स्टेट के एई और जेई के एग्जामिनेशन के लिए काम में आने वाला है। आपको पता है जो आपको कोर सब्जेक्ट से रिलेटेड जो अदर सब्जेक्ट्स होते हैं इसके लिए इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंस है और आपको आपकी सिलेक्शन देना दिलवाने के लिए 2 से 3 मार्क के जो क्वेश्चंस बनते हैं हमारे एग्जामिनेशन में वो डेफिनेटली इस अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट जो टॉपिक्स रहते हैं, छोटे छोटे सब टॉपिक्स उसमें से बनते हैं और यही हम लोग मार्क्स अगर स्कोर कर लेते हैं तो हमारा सिलेक्शन जल्दी से जल्दी हो सकता है। ये testing and maintenance of electrical machines एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर को पता होना जरूरी रहता है कि हम लोग किस तरीके से आफ्टर इंस्टॉलेशन, आफ्टर हम लोग कंस्ट्रक्शन, उसका डिजाइन सारी चीज़ें पढ़ लेते हैं, लेकिन Testing and Maintenance में क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती है, कौन से कौन से IS code उसमें इन्वॉल्व रहते हैं जो आपको एग्जामिनेशन में बनते हैं, वो हम लोग सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। और साथ साथ सेशन के एंड में हम लोग जो फायर एक्सटिंग्विशर यूज होते हैं, ठीक है, ये भी एक पार्ट ऑफ हम लोग कह सकते हैं कि testing and maintenance of electrical machines का ही है, वो ये भी इस टॉपिक से क्वेश्चन जनरली पूछा जाता है, ठीक है। तो वो हम लोग सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले, काफ़ी इंटरेस्टिंग सेशन और काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है आपके हर एक एग्जामिनेशन के लिए गाइस, ठीक है। आपके सभी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले जो प्रश्न रहते हैं एग्जामिनेशन में मोस्ट फ्रिक्वेंटली, वो हमने ट्राई किया है कि इसके अंदर सारी चीज़ें कवर कर सके और साथ साथ इसमें जो Theory हम लोग प्रोवाइड करेंगे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके एग्जामिनेशन के लिए। तो अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू कर दें, बट बिफोर that ये चीज़ें जो है कुछ कुछ चीज़ें जो स्टार्टिंग में आपको बता रहा हूँ उसको अच्छी तरीके से सुनना है, ठीक है। जैसे कि हो गया आपका IS code, ठीक है, जो हमने रिसेंटली सेशन पढ़ा था, ये IS code जो है इंडियन स्टैंडर्ड कोड है। आपके Electrical Engineering में जो भी इंपॉर्टेंट स्टैंडर्ड कोड्स रहते हैं वो आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चन के फॉर्म में पूछा जाता है कि कौन सा IS code हम लोग आ रहे, किस आ, हमारे एप्लीकेशन के लिए यूज़ किया जाता है, किस पर्टिकुलर फील्ड से रिलेटेड है, ये आपका क्वेश्चन बनता है। उसी के साथ है उसके बाद में I rules, Indian electricity rules 1956, ये काफ़ी 2 डिजिट्स के हमारे कोड रहते हैं, 2-3 डिजिट्स के कोड है हमारे। इसमें से हमारा कौन सा रूल जो है आई रूल्स है वो हमारे वोल्टेज रिलेट करता है, फ्रीक्वेंसी रिलेट करता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये प्री रिक्विजिट है। प्री रिक्विजिट मतलब कि इस सेशन को अगर आप देख रहे होगे तो मैं आशा करता हूँ कि आपने IS code और आई रूल्स का एटलीस्ट सेशन देख के आओगे। ये सेशन मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करके रखे। काफ़ी सारे स्टूडेंट जो कनेक्टेड है हमारे चैनल से उन्होंने जो सेशन से ऑलरेडी देख लिया। उसके बाद में सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी एक्ट, यहाँ से भी क्वेश्चन काफ़ी कवर बनते हैं, बट आपको ये आई रूल्स और IS code ये पता होना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको आप जाके देख लीजिएगा। उसके बाद में भी अगर आप इस सेशन को देखते हो तो काफ़ी फायदेमंद रहेगा, या फिर इस सेशन को भी आप कंटिन्यू करते हो तो आपको ब्रीफ में आइडिया लग जाएगी। लेकिन अगर आपको डिटेल में पढ़ना है इस कोड तो इस सेशन को जाके देखिएगा। और आई रूल्स तो आप अच्छी तरीके से जो भी मैंने यहाँ पे आपको मेंशन करके रखा है उतने तो आपको पता ही होना कंपलसरी है गाइस। उसके बाद में भी हमने ई बुक के अंदर इसको इंक्लूड करके रखा है, ठीक है। तो ये आपको सेशन देखने होंगे इस testing and maintenance of electrical machine से रिलेटेड है, ठीक है। साथ साथ बता दूं जो स्टूडेंट्स uppcl JE के प्रिपेयर कर रहे होंगे, प्रिपरेशन कर रहे होंगे, तो पीएलसी का हमने एक स्पेशली एक नया क्रैश कोर्स लॉन्च कर दिया था, काफ़ी दिनों पहले हमने लॉन्च किया था। हालांकि इसमें 4 सब्जेक्ट इंक्लूडेड है, 1 ईयर की इसकी वैलिडिटी है। Basic electrical network theorems, AC fundamentals and circuit, PLC के ऊपर काफ़ी डिटेल में और इंपॉर्टेंट हम डेटा के साथ हमने इसमें क्वेश्चंस फ्रेम अप किया है, ठीक है। 4 आवर का एक कंप्लीट सेशन है, ठीक है।
इसका जो प्राइस है हंड्रेड रुपीज़ ना होते हुए सिक्सटी रुपीज़ का अगर आप फ्लैट फोर्टी कूपन कोड लगाते हो तो। इसी के बाद सेम हमारे COACHIFY- चैनल के ऊपर ये जनरल अवेयरनेस की ई बुक है, इसका भी वैलिडिटी वन ईयर या एप्लीकेशन तक सीमित है। एप्लीकेशन पे आप अच्छी तरीके से इसको देख सकते हो, पढ़ सकते हो, ठीक है। इसमें भी 150 पेजेस का एक हमारा ई बुक है, जिसमें हमारे पास स्टैटिक जी के history, polity, geography, general science, art and culture and sports etcetera, ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड है। इसके अंदर क्या क्या और बाइफर्केशन, बाइफर्केशन इंडेक्स क्या है, ये इसका अगर आपको सैंपल चाहिए होगा तो हमारे TELEGRAM Channel पर अपलोडेड है, उसको आप जाके पहले देख सकते हैं कि हमारे पास इसमें क्या क्या कॉन्टेंट है। इसमें काफ़ी सारा डेटा हमने टू द पॉइंट इस तरीके से रखा है कि आपके सारे एग्जामिनेशन के लिए काम में आने वाले हैं, आपकी 2022 के एग्जामिनेशन के लिए। इसका भी प्राइस सेम है, आपको फ्लैट सिक्सटी रुपीज़ में दोनों भी कोर्सेज आपको हमारे डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन के ऊपर मिल जाएंगे। हमारे टेक्निकल के लिए आप Electrical Engineering MCQs के एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ये देख सकते हो, और, अ, COACHIFY- आप जाके हमारा नॉन टेक्निकल का जो ई बुक है उसको आप अच्छी तरीके से पढ़ सकते हो। दोनों भी सेशन इंपॉर्टेंट है। अभी हम लोग हमारे सेशन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ध्यान से सेशन को देखना है, क-, कहीं पे भी आपको स्किप आउट नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि रेगुलर सेशन ना होते थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है, आपको अच्छी तरीके से समझना होता है, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, which of the following is not a method of electrical machine test. Electrical machine test में इसमें से कौन सी मेथड नहीं है, ठीक है। दैट मीन्स हमारे कौन सा टाइप, कौन सा टेस्ट का टाइप नहीं है, ऐसा हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। तो वो हो जाएगा हमारा, हो जाएगा हमारा ऑक्सिलरी टेस्ट। ऑक्सिलरी टेस्ट हमारा एक टाइप नहीं है, हालांकि इसको हम लोग कंसिडर कर सकते हैं किसी पर, किसी पर्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए, लेकिन आप ध्यान में रखिएगा तीन तरीके के टेस्ट हम लोग इलेक्ट्रिकल मशीन्स के ऊपर परफॉर्म करते हैं, ठीक है। सबसे पहला होता है रूटीन टेस्ट, जो हम लोग daily, uh, particular, uh, days of interval में करते हैं। दूसरा होता है टाइप टेस्ट और थ-, तीसरा होता है हमारा स्पेशल टेस्ट। अब इसमें रूटीन टेस्ट, टाइप टेस्ट और स्पेशल टेस्ट क्या मायने रखते हैं ये मैं आपको नेक्स्ट टेस्ट में बताने वाला हूँ। देखिए क्या होता है रूटीन, रूटीन टेस्ट मतलब क्या है, जब भी हमारा इलेक्ट्रिकल मशीन इक्विपमेंट जो रहता है, जो मैन्युफैक्चर होता है इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है, हर ईच एंड एवरी जो पीस रहता है उसका, जो भी हमारा इक्विपमेंट है, मान लो एक मशीन है, वो एक सर्टिकुलर पर्टिकुलर जो हमारे टेस्ट के अंडर गो जाता है, ठीक है। या फिर हम लोग रूटीन टेस्ट जो रहते हैं जो हम लोग कंडक्ट करते हैं हर एक मशीन के ऊपर जो कि मैन्युफैक्चर होती है इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं रूटीन टेस्ट। दूसरा आता है टाइप टेस्ट। अब देखिए टाइप टेस्ट क्या होता है, in an industry if hundreds of machines are manufactured, uh, in the of the same design in a lot, then type test is carried out only one or two pieces taken arbitrarily. That means type test ऐसा होता है कि अगर हमने 100, uh, मशीन्स बना ली तो उसमें से एक या दो पीसेस हम लोग निकालेंगे और उसके ऊपर वो पर्टिकुलर टेस्ट हम लोग करते हैं, ठीक है। दैट मीन्स क्या बोला गया, फ्रॉम द लॉट और type test are the conducted on only few pieces from a lot and performance of the lot is decided by the test of this sample. कुछ दो तीन सैंपल्स हमने ले लिए, ठीक है, आउट ऑफ 100, ठीक है, और उससे हम लोग इस कंप्लीटली 100 मशीन जो हमने डेवलप की इस लॉट का हमने परफॉर्मेंस फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। जिसके बाद में आता है third special test. Special test क्या होता है, these are the test which can be carried out to know About particular behaviour of the machine. एक पर्टिकुलर बिहेवियर है, मान लो हम लोग एक हम लोग ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं एक मशीन के बारे में, हम लोग स्पेशल टेस्ट जो होगी, ठीक है, जैसे नाम में यहाँ पे मेंशन करके रखा है, और when demanded by the purchaser, अगर आप परचेसर हो एक, ठीक है, एक आप इलेक्ट्रिकल इंडक्शन मशीन खरीदना चाह रहे हो और आपको एक पर्टिकुलर टेस्ट उसके ऊपर परफॉर्म कराना है खरीदने से पहले, ठीक है, आपकी लोड रिक्वायरमेंट अलग हो और स्पीड रिक्वायरमेंट अलग हो, उसके लिए आपने कुछ टेस्ट उनको रिकमेंड की कि ये टेस्ट हमके रिजल्ट हमें चाहिए, उसके बाद हम लोग परचेस करेंगे, तो वो स्पेशल टेस्ट के अंदर आता है। ये सारी चीज़ें इसलिए मैं पढ़ के बता रहा हूँ क्योंकि यही स्टेटमेंट आपको एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और आपको पूछा जाता है कि ये कौन सी टेस्ट होंगी, स्पेशल टेस्ट, टाइप टेस्ट या रूटीन टेस्ट। स्पेसिफिकली ये उन स्टूडेंट्स के लिए बात कर रहा चाहता हूँ कि जो uppcl JE के लिए एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे और जो आईबीपीएस बेस्ड जो भी एग्जामिनेशन आईबीपीएस जो कंडक्ट कराते हैं एग्जामिनेशन उनके लिए, क्योंकि वो क्या करते हैं आपको स्टेटमेंट दे देते हैं और आपके पास वहाँ पे क्वेश्चन के फॉर्म में इस तरीके से पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं कि आपको टाइप टेस्ट पूछा जाए और उसके एक्सप्लेनेशन पूछे गए, आपको एक्सप्लेनेशन वो खुद देखिए आपको इस पर्टिकुलर टेस्ट के नाम पूछे जाते हैं और यहीं पे हम लोग कन्फ्यूजन कर जाते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना होगा तीनों में, ठीक है। देखते हैं अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है Which IS stand, uh, which IS standard is related to the recommendation on a safety procedures and a practices in a electrical work? सबसे काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि हम लोग इलेक्ट्रिकल वर्क कर रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट रहता है कि हमारी सेफ्टी क्या है, ठीक है। जो सेफ्टी प्रोसीजर्स रहते हैं, हम लोग जिस प्रीमाइसेस में वर्क कर रहे होंगे, जैसे आप लेबोरेटरी में वर्क कर रहे होंगे तो आप आपने देखा होगा कुछ नीचे मैट रहती है, इंसुलेटिंग मैट रहती है, ठीक है, उसके ऊपर ही हम लोग जैसे ब्लैक कलर की मैट आपने देखा होगी आपके लेबोरेटरीज में वगैरह, ठीक है। तो वो कुछ सेफली सेफ सेफ्टी प्रैक्टिसेस होती है सो that आप इलेक्ट्रिकल शॉक से बचे रहे और आप एक सेफ एनवायरनमेंट में वर्क करें, ठीक है। तो उसके लिए जो इंडियन स्टैंडर्ड कोड लगता है वो इसमें से कौन सा कोड है, और ऐसे क्वेश्चन बनते हैं एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो वो होता है हमारा I S twenty fifty two sixteen nineteen eighty two, ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ इस I S standard I S code को एक बार जाके देख लीजिएगा, काफ़ी आपको बेसिक आइडिया लग जाएगी कि क्या क्या हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है। हालांकि अगर आप इस सेशन में भी कंटिन्यू करते हैं तो मैंने सारी चीज़ें इंक्लूड करके रखी जो इंपॉर्टेंट, लेकिन डिटेल में हमने इस सेशन के अंदर इंक्लूड करके रखा है, ठीक है। जो भी मेंटेनेंस से रिलेटेड है वो तो हमने सारे इस सेशन में डिस्कस कर लिया, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आता है हमारे पास में जो थ्री फेज इंडक्शन मशीन रहते हैं उसके लिए हम लोग कौन सा IS code लगता है। Testing and Maintenance में ये क्वेश्चन काफ़ी कबार एग्जामिनेशन में बनते हैं। थ्री फेज इंडक्शन मोटर के लिए हम लोग कौन सा IS code लगाते हैं, 325 1996। ये ध्यान में रख लीजिएगा गाइस, ये तो पहला जो कोड डिजिट्स है ये तो सबसे पहले ध्यान में रखिएगा, 325 1996 ये IS code है जब हम लोग Testing and Maintenance करते हैं थ्री फेज इंडक्शन मोटर का, उसके लिए हम लोग स्टैंडर्ड प्रोसीजर फॉलो करते हैं जो कि I S three twenty five nineteen ninety six में बताई गई है, ठीक है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास में रूटीन टेस्ट, ठीक है। अब हम लोग कुछ टेस्ट जो परफॉर्म करते हैं थ्री फेज इंडक्शन मोटर के ऊपर, ये आपको ऑप्शन के फॉर्म में पूछी जाती है, ठीक है। और इसमें से आपको चूज करना रहता है कि कौन सी टेस्ट जो है रूटीन टेस्ट में आती है, टाइप टेस्ट में आती है, इस तरीके से। तो मैं आपको वन बाय वन बता देता हूँ। सबसे पहला रूटीन टेस्ट में आता है मेजरमेंट ऑफ डीसी रेजिस्टेंस, दूसरा आता है measurement of insulation resistance, third आता है हाई वोल्टेज टेस्ट हम लोग परफॉर्म करते हैं, reduce voltage running up test, next है नो लोड टेस्ट, then है हमारा open circuit voltage ratio test, ठीक है। और लॉक्ड रोटर टेस्ट, ठीक है। उसके बाद में है मेजरमेंट ऑफ स्लिप, ठीक है। तो ये हो गया हमारे रूटीन टेस्ट। अगर आप ध्यान में रख लीजिएगा, क्वेश्चन अगर आपको ऐसा बनता है, ये सब Theory है इसलिए आपको स्किप मत, स्किप नहीं करना है। क्वेश्चन में, क्वेश्चन में आपको यही पूछा जाने वाला है कि आपको रूटीन टेस्ट में कौन सी कौन सी टेस्ट इंक्लूडेड होती है, या फिर which of the following is not is not one of the type of routine test performed on a three phase induction motor. ऐसे ही क्वेश्चन डायरेक्टली बनता है, इसलिए आपको ये चीज़ें पता होना जरूरी है। आप एक दो बार रिकॉल कर लोगे या फिर इसका ई बुक में आप अच्छी तरीके से पढ़ लोगे तो आपको ये चीज़ें आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास में टाइप टेस्ट, जो हम लोग थ्री फेज इंडक्शन मोटर के ऊपर परफॉर्म करते हैं। सबसे पहले डीसी रेजिस्टेंस है, इंसुलेशन रेजिस्टेंस, ये भी आपको टाइप टेस्ट के अंदर इंक्लूड होती है। इसके बाद में क्या आता है, कुछ कुछ आप एक्स्ट्रा, जो एक्स्ट्रा की है वो आप ध्यान में रख लीजिएगा, बट यहाँ पे क्या आता है मोमेंटरली ओवरलोड टेस्ट, ठीक है। ये आप इसमें थोड़ा टाइप टेस्ट में वेरी करते हैं as per the routine test, ठीक है। टाइप टेस्ट, टाइप टेस्ट होने के बाद में यहाँ पे स्पेशल टेस्ट हमने मार्क करके रखा है, यहाँ पे, अ, टाइप टेस्ट हो, हो गया था गलती से, ठीक है। स्पेशल टेस्ट जो है थ्री फेज इंडक्शन मोटर के ऊपर वो परफॉर्म की जाते हैं जैसा कि मैन्युफैक्चरर का स्पेशल रिक्वायरमेंट है, ठीक है। वो डिपेंड करता है किस तरीके से उसकी स्पेशल रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि coordination of voltages and output. अब ये क्वेश्चन बन सकता है, काफ़ी रेयर है इसके चांसेस बस, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है, टीएमई से testing and maintenance of electrical machines के ऊपर रिलेटेड है, ठीक है। आप अगर एमएसबीटी या फिर आप कोई भी पॉलिटेक्निक बोर्ड का सिलेबस देखने, देखते हो, ठीक है, जो डिप्लोमा का सिलेबस, उसमें testing and maintenance of electrical equipment के ऊपर काफ़ी ज़्यादा जोर दिया जाता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। उसमें से भी आपको उसके सिलेबस के लिए भी आप इस सेशन को रेफर कर सकते हो, ठीक है। Coordination of voltages and output, that means क्या बोला गया, in case of a three phase induction motor it is recommended that the minimum rated output should be greater than the limits given below in the terms of rated voltage. That means मतलब क्या बोला गया कि थ्री फेज इंडक्शन मोटर तो हम लोग कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, तो अगर आपका वोल्टेज 2 से लेके 3.3 केवी के बीच में, तो आपको मिनिमम आउटपुट कितना मिलना चाहिए, 100 किलोवाट मिलना ही मिलना चाहिए, ये इसकी स्टैंडर्ड रेटिंग है, ठीक है। और अगर आपका वोल्टेज रेटिंग है 3.3 से लेके 6.6 केवी तक, तो आपको रेटेड आउटपुट कितना मिलना चाहिए, 200 किलोवाट के बीच में, ठीक है। तो ये यूएन मतलब ये रेटेड वोल्टेज है, ठीक है। इतना रेंज होने के बाद आपको ये मिनिमम आउटपुट आपको मिलना ही चाहिए, ये ऐसा यहाँ पे मेंशन करके रखा है, ठीक है। थ्री फेज इंडक्शन मोटर है तो ठीक है, दैट अगर नहीं है तो आप उसको under maintenance perform, under maintenance के लिए भेज सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट अभी हम लोग देखते हैं question, test is carried out to know particular behaviour of the machine is if demanded by the purchaser. मैंने अभी आपको बताया थी कि अगर परचेसर कोई डिमांड करता है टेस्ट पर्टिकुलर, तो वो आती है स्पेशल टेस्ट के अंदर, ऐसा क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है guys. The declaration of duty and the assignment of rating of a three phase induction motor shall be in accordance with the IS 12824 1989। <clears throat> अब मैंने आपको ये क्वेश्चन के फॉर्म में बता दिया, ठीक है, कि जो हमारा ड्यूटी रहता है, अ, और रेटिंग जो रहती है हमारी थ्री फेज इंडक्शन मोटर के अंदर, वो I S, uh, 12824 1989 के, अ, अकॉर्डिंग हम लोग करते हैं, ठीक है। तो अब इसमें क्या बोला गया कि ये तो ड्यूटी जितनी रहती है, आपको पता है कि कंटिन्यूस ड्यूटी है, इंटरमीडिएट ड्यूटी रहती है, ये हमारी इंडक्शन मोटर की ड्यूटीज रहती है, ठीक है। मैं आपको नेक्स्ट इसमें बताऊंगा। इस केस में wherein if it it if it is written as S two on the motor, अगर वो मोटर के नेम प्लेट के ऊपर एस टू लिखा हुआ है ड्यूटी के आगे, उससे आप क्या समझोगे, ठीक है। ये काफ़ी प्रैक्टिकल अप्रोच है गाइज। आपको बीइंग एन Electrical इंजीनियर आपको एक इंडक्शन मशीन जो है उसका किस तरीके से नेम प्लेट है, कैसे पढ़ने है, उसके लिए भी मैं आपको सेशन बताने वाला हूँ, वो आपको पता होना चाहिए। अगर यहाँ पे एस टू लिखा है तो आप वो क्या कहेंगे कि वो कौन सी ड्यूटी में काम करती है, ठीक है, उसकी क्या ड्यूटी है, तो वो रहती है वो शॉर्ट टाइम ड्यूटी, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि इसकी जो ड्यूटी रहेगी, अगर हम लोग यहाँ पे एस टू लिख के रहता है, ठीक है, तो हम लोग कहेंगे कि ये एस ये शॉर्ट टाइम ड्यूटी है, ठीक है। अगर यहाँ पे एस वन लिखा रहा तो उसका हम लोग क्या कहेंगे कि वो कंटिन्यूस ड्यूटी में, that means वो मशीन जो है वो कंटिन्यूसली वर्क कर सकती है, ठीक है। अब देखिए एक Electrical इंजीनियर को ये चीज़ें पता होना चाहिए कि हम लोग मोटर की नेम प्लेट किस तरीके से रीड कर सकते हैं, ठीक है। ये जो है आपको मोटर के ऊपर आपने ऐसा देखा होगा काफ़ी कबार इस तरीके से नेम प्लेट उसके ऊपर रहती है, जहाँ पे हमारे पास model number, serial number, volts, ampere, कितना हर्ट्स के, नेमा का रेटिंग क्या है, कितना एचपी है, आरपीएम है, ड्यूटी साइकिल। देखिए यहाँ पे एस वन लिखा है, आईपी। अब देखिए आईपी का फुल फॉर्म भी आपको पूछा जा सकता है। आईपी का फुल फॉर्म क्या होता है, इंक्रीज प्रोटेक्शन, ठीक है, इंक्रीज प्रोटेक्शन, ठीक है, कितने पोल के, फ्रेम क्या है, ये सारी चीज़ें। उसके बाद भी ये उस सेशन के अंदर हमने ये आप ये जो हम सेशन देख रहे होगे ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आप जाके देख लीजिएगा, इसकी लिंक मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। इसमें हम हमने क्या क्या चीज़ें डिस्कस की कि जो कॉमन टर्मिनोलॉजीज रहती है इंडक्शन मोटर के ऊपर, ठीक है, जैसे कि model, serial number, voltage, ampere, horse power, RPM कितना है, कितना हर्ट्ज है, फ्रेम क्या है, ड्यूटी साइकिल क्या है, इंसुलेशन क्लास क्या है, नेमा डिजाइन क्या है, सर्विस फैक्टर कितना है, ठीक है, नॉमिनल एफिशिएंसी कितने है, कितने फेस की है, कितने पोल की है, रेट किस तरीके से हमने कनेक्शन करके रखा है, माउंटिंग क्या है उसका, ठीक है, इंक्रीज प्रोटेक्शन कितना है, एल आर ए क्या है, लॉक रोटर टाइम क्या है, इनक्लोजर क्या है, ये सारी चीज़ें हैं। डी ई ओ डी ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अभी अगर आपको नहीं पता होगा तो सेशन को जाके देखिएगा, काफ़ी फायदेमंद रहने का रहने वाला है। सेम हमने यहाँ पे एक्सप्लेन करके रखा है, ठीक है। अब देखिए उसमें आपको ड्यूटी साइकिल जो मैं अभी मैंने मेंशन करके रखी है, अगर आपका एस टू लिखा है तो वो क्या होगा हमारा short time duty, S one है तो कंटिन्यूस ड्यूटी। अब आप एग्जामिनेशन के लिए उतना ही ध्यान में रखिएगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है, ठीक है। काफ़ी कई बार जो है वो कंटिन्यूस ड्यूटी और शॉर्ट टाइम ड्यूटी पूछा जाता है। उसके बाद में इंटरमिटेंट पीरियोडिक ड्यूटी है, अगर एस थ्री लिखा है तो, एस फोर है तो intermittent periodic duty with starting, ठीक है, एस फाइव है तो intermittent periodic duty with starting and electric braking, इस तरीके से आप ध्यान में रख लीजिएगा। सिक्स है continuous duty with intermittent periodic loading, continuous duty with starting and electrical braking, और एस एट लिखा है तो continuous duty with periodic speed changes. ये आप सारे एक बार पढ़ लीजिएगा क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एस वन मतलब क्या है कि आपकी जो मोटर है, ठीक है, वो आपके कंटिन्यूसली वर्क करने के लिए बनाई गई है, ठीक है। एस टू है तो कुछ पर्टिकुलर शॉर्ट टाइम ड्यूटी के लिए ही वो वर्क करके रहेगी, that mean short time duty, और ये भी स्पेसिफाई किया जाता है पंद्रह मिनट हो गया है, फिर थर्टी मिनट से वन आवर के बीच के लिए रन हो रहा है एक पर्टिकुलर शॉर्ट। एस थ्री क्या है कि इंटरमिटेंट पर्टिकुलर इंटरवल के लिए हम लोग उसको वर्क कर सकते हैं। ये ड्यूटी टाइप्स है, या आपके ऊपर मशीन के ऊपर लिखे रहते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, very important of this topic, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन।
Testing and maintenance of single phase. अब अब हमारी बात यह बात आती है कि सिंगल फेज इंडक्शन मोटर के हम लोग जो Testing and Maintenance करते हैं, ये सेशन काफ़ी डिटेल में हमने रिव्यू करके बनाया गया इसमें, इसलिए आपको दो तीन, दो से तीन हमें दो से तीन दिन लगे कि कुछ जो पर्टिकुलर एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, उसके अकॉर्डिंगली हमने इसको एनालाइज करके ये सेशन को फ्रेम अप किया। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है सेशन, ठीक है। Testing and Maintenance जब हम लोग करते हैं सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का, वो कौन से स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंगली किया जाता है? I S 1996 1964 के अकॉर्डिंगली ये हमारा सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का Testing and Maintenance परफॉर्म किया जाता है। अब ये कोड आपको ध्यान में रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस सेशन में, ठीक है, इसी से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, अब हमारी बात, बात आती है कि रूटीन टेस्ट हम लोग कौन से कौन से परफॉर्म करते हैं इंडक्शन मोटर के ऊपर। सेम हम लोग जैसे थ्री फेज की बात डिस्कस की थी, अब यहाँ पे रहेगा सबसे पहले resistance measurement, insulation resistance test है, हाई वोल्टेज टेस्ट है, क्वाइट रनिंग टेस्ट है, ठीक है, नो लोड टेस्ट है, लॉक रोटर टेस्ट है, ठीक है। ये तो हमारी छः टेस्ट होगी रूटीन टेस्ट के अंदर, ठीक है, जो हम लोग सिंगल फेज मशीन के ऊपर परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा टाइप टेस्ट। टाइप टेस्ट के अंदर हमारे पास में पुल आउट टॉर्क। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है guys, type test of three phase, type test of single phase induction motor चाहिए था। Let me correct this, now it is correct. Type test of a single phase induction motor में क्या है कि पुल आउट टॉर्क टेस्ट है, ठीक है, लोड टेस्ट है, टेम्परेचर राइट राइज टेस्ट है, मोमेंटरी ओवरलोड टेस्ट है, leakage current test, test for overload in torque, measurement of insulation resistance है, and open circuit voltage ratio slip ring induction motor के लिए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में है reduce voltage running up test and then lock rotor test. These all are important type test of a single phase induction motor. जो हम लोग पर्टिकुलर टाइप टेस्ट जो परफॉर्म करते हैं, जो मैंने आपको बताया था, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर के ऊपर जो परफॉर्म करते हैं। और उसका जो IS code था, ठीक है, वो भी हमने डिस्कस कर लिया कि कौन से IS code के अकॉर्डिंग हम लोग करते हैं, वो है हमारा nineteen nine ninety six nineteen sixty four के अकॉर्डिंगली हम हम लोग सिंगल फेज इंडक्शन मोटर का testing and maintenance carry out करते हैं, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड की ओर। अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, देख लीजिएगा। Insulation resistance between the winding, all winding combined and the motor frame, motor की फ्रेम होगी, ठीक है, और इंसुलेशन के जो हमारे वाइंडिंग्स है उसके बीच का जो इंसुलेशन रहना चाहिए वो कितने से कम नहीं होना चाहिए 500 वोल्ट डीसी के लिए, तो वह है 5 मेगा ओम्स। ये क्वेश्चन ऐसा बन सकता है गाइस, ठीक है, 5 मेगा, मेगा ओम से कम हमारा वो इंसुलेशन रेजिस्टेंस नहीं होनी चाहिए between, between what windings combined and motor frame, motor frame और वाइंडिंग्स के बीच का इंसुलेशन रेजिस्टेंस इतना 5 मेगा ओम्स 500 वोल्ट डीसी से, डीसी वोल्ट पे हमारा कम नहीं होना चाहिए, ठीक है, ध्यान में रख लीजिएगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारा आउट ऑफ द फॉलोइंग। अब ये क्वेश्चन काफी बार पूछा गया है, ठीक है। Out of the following which is the example of direct test of DC machine, ठीक है। डायरेक्ट टेस्ट का इसमें से कौन सा एक एग्जांपल है?
Swinburne test, brake test, Hopkinson test, ठीक है, या फिर ऑल ऑफ दिस। ऐसे क्वेश्चन भी हमारी गलती हो जाती है, इसको स्किप कर जाते, ठीक है, या फिर हम लोग गलत इसको मार्क करके आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन ऐसे एक एक क्वेश्चन को ही आपको कलेक्ट करना रहता है और आपको सिलेक्शन लेना रहता है, ठीक है। जो भी सिलेक्शन रहता है, ठीक है, और जो भी पर्टिकुलर स्टूडेंट जिस तरीके से हम लोग काफ़ी सारे स्टूडेंट से इंटरेक्ट करते हैं, उनका जो सिलेक्शन और रिजेक्शन के बीच का जो गैप रहता है वो काफ़ी कम रहता है, दो से तीन मार्क का, ठीक है, दो से तीन मार्क हम लोग कह लेते हैं। पॉइंट से भी हम नहीं, हम लोग कंसिडर करते हैं, टू से टू टू थ्री मार्क्स भी अगर हम लोग कंसिडर करते हैं तो इसमें भी आप देख लीजिएगा कि ऐसे ही क्वेश्चंस अगर आप अच्छे तरीके से सिलेक्ट करके आ जाते हो तो फिर आपको उसमें रिजेक्शन होने के कोई भी आपको चांसेस नहीं बनते, ठीक है। तो ध्यान में रख लीजिएगा जो डायरेक्ट टेस्ट का इसमें से कौन सा एग्जांपल है, तो है हमारा ब्रेक्स टेस्ट, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। हम लोग नेक्स्ट इसमें पढ़ लेते हैं। अब देखिए डायरेक्ट मेथड ऑफ testing में क्या है हमारे पास। Direct method of testing is a method in which the machine under test can be loaded directly either with the help of brake arrangement और coupling a calibrated machine to its shaft for a loading purpose. हम लोग डायरेक्टली क्या करते हैं, उस मशीन को वो एक ब्रेक लगा देते हैं उसके ऊपर, ठीक है, वो जो बेल्ट्स लग, बेल्ट्स लगा के हम लोग ब्रेक टेस्ट करते हैं, या फिर हम लोग उसके शाफ्ट के ऊपर, ठीक है, एक कैलिब्रेटेड मशीन उसके ऊपर कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। ये हमारे डायरेक्ट मेथड ऑफ testing हो गई। इसके अंदर कौन से कौन से मेथड्स आएंगे, ब्रेक टेस्ट हो गया और कैलिब्रेटेड मशीन टेस्ट हो गया, ये डायरेक्ट मेथड के अंदर आती है। ऐसा क्वेश्चन बनता है, ध्यान में रख लीजिएगा। नेक्स्ट आती है अब इनडायरेक्ट मेथड ऑफ testing क्या है कि देखिए इनडायरेक्ट मेथड ऑफ testing में क्या होता है कि It is that method in which machine under test is it is not directly loaded for determining its efficiency. हम लोग डायरेक्टली उसको लोड नहीं करते उसकी एफिशिएंसी फाइंड आउट करने के लिए, लेकिन उसके परफॉर्मेंस कैरेक्टरिस्टिक जो है हम लोग परफॉर्म निकालते हैं by using data obtained by in the no load test perform on the machine. That means हम लोग जो नो लोड टेस्ट परफॉर्म करते हैं उस मशीन के ऊपर, उससे हम लोग उसका परफॉर्मेंस कैरेक्टरिस्टिक्स फाइंड आउट करते हैं और उसके अंडर आती है स्विनबर्न्स टेस्ट, ठीक है। देखिए, और इस स्विनबर्न टेस्ट को अगर आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा गया कि नो लोड पे परफॉर्म होती है या फिर ऑन लोड पे परफॉर्म होती है, तो ध्यान में रखना होगा कि नो लोड पे परफॉर्म होती है स्विनबर्न्स टेस्ट, ठीक है। और इसी के कारण इसका पावर रिक्वायरमेंट जो है वो लेस है, ठीक है, ये आप समझ गए, करेक्ट। और एफिशिएंसी जो मशीन है, ठीक है, हाई जो हम लोग निकाल सकते हैं हाई रेटिंग के, वो भी हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। और इस केस में ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि आपको टेम्परेचर करेक्शन जो रिक्वायरमेंट है, यस it is necessary, ठीक है, it is necessary. Temperature correction की रिक्वायरमेंट रहती है इस टेस्ट में, ठीक है। ये इनडायरेक्ट मेथड ऑफ testing आती है। हमने इसके पहले का क्वेश्चन क्या देख लिया था, ब्रेक टेस्ट, ठीक है, ये डायरेक्ट टेस्ट में इंक्लूड होती है। ओके, हम लोग बढ़ते हैं अभी आगे। नेक्स्ट है हमारे पास रीजनरेटिव मेथड ऑफ testing. अब देखिए रीजनरेटिव मेथड ऑफ testing में काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये कुछ कुछ चीज़ें। In this type of test the mechanical output of a one machine will be used for generating the electrical energy by other machine.
इसमें क्या होता है कि जो मैकेनिकल आउटपुट रहता है एक मशीन का, वो यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट करने के लिए दूसरे मशीन के द्वारा, और वो जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट होती है दूसरे मशीन का, वो यूज़ किया जाता है, अ, यूज़, वो यूज़ किया जाता है पहले मशीन के द्वारा, ठीक है, कपल करके एक दूसरे के साथ, करेक्ट। और इसके कारण क्या होता है कि सिर्फ हम लोग जो लॉसेस है, ठीक है, दोनों भी मशीन्स के हम लोग फाइंड आउट करते हैं, ठीक है, मेन से, ठीक है। That means सिर्फ जो लॉसेस हो गए वही हम लोग, अ, जो लॉसेस हो रहे हैं इसमें ट्रांसफर में, ठीक है, वही हम लोग डायरेक्टली फाइंड आउट कर सकते हैं। और जो मशीन है वो लोडेड किया जाता है उसके फुल लोड पे, ठीक है। इस मेथड को हम लोग कहते हैं रीजनरेटिव मेथड ऑफ Testing, और इस मेथड के अंदर आती है हॉपकिंसन टेस्ट, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये मशीन जो लोड किए जाते हैं टू देयर फुल लोड, ठीक है, ये हॉपकिंसन टेस्ट में फुल लोड पे मशीन लोड की जाता है। ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स है, ये आपको ध्यान में रखना रहता है, करेक्ट। और जो पावर रिक्वायरमेंट है, ठीक है, ये इक्वल हो जाती है लॉसेस ऑफ दोनों मशीन्स के बराबर, ठीक है। और इसमें क्या है, दोनों भी आइडेंटिकल मशीन्स की रिक्वायरमेंट रहती है। ये क्वेश्चन बनता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस हॉपकिंसन टेस्ट में रिक्वायरमेंट रहती है कि दो आइडेंटिकल मशीन्स के रिक्वायर्ड रहती है, ठीक है। और स्ट्रे लॉसेस में थोड़े डिफर कर सकते हैं, ओके। और, अ, काफ़ी बाकी सारे जो मैंने आपको बताया था कि फुल लोड पे परफॉर्म की जाती थी, ये हॉपकिंसन टेस्ट हमारी रीजनरेटिव मेथड ऑफ Testing के अंदर आती है, ध्यान में रखना होगा गाइस, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ओके। बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर है, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, अ, various type of test are conducted on a transformer as per the I S. अब देखिए ट्रांसफार्मर से रिलेटेड हम लोग सारी चीज़ें डिस्कस कर लेंगे। ट्रांसफार्मर के ऊपर हम लोग जो टेस्ट परफॉर्म करते हैं वो I S कौन से इंटर, अ, इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हम करते हैं, I S 2026 के बराबर। ये नंबर ध्यान में रख लीजिएगा, काफ़ी खबर बनता है, ठीक है। नेक्स्ट है रूटीन टेस्ट और हम लोग स्पेशल टेस्ट क्या क्या रहती है वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। रूटीन टेस्ट में क्या है, measurement of winding resistance, measurement of voltage ratio and check of phase displacement, measurement of short circuit impedance and load loss, measurement of no load loss and current, dielectric routine test है, then test on the on load tap changer, ठीक है। ये हो गया हमारा routine test on a transformer के ऊपर, करेक्ट। नेक्स्ट है हमारे पास में टाइप टेस्ट ट्रांसफार्मर क्या है, टेम्परेचर राइज टेस्ट है, डायलेक्ट्रिक टाइप टेस्ट है, ओके। ये हो गया हमारा टाइप टेस्ट के अंदर टेम्परेचर राइज टेस्ट है और डायलेक्ट्रिक टाइप टेस्ट, ये हम लोग टाइप टेस्ट के अंदर परफॉर्म करते हैं, अ, ट्रांसफार्मर के ऊपर, करेक्ट। और नेक्स्ट आता है हमारे पास में स्पेशल टेस्ट। स्पेशल टेस्ट में काफ़ी सारे टेस्ट है, इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ें ध्यान में रख लीजिए। मैं one by one by one go through कर लेता हूँ। डायलेक्ट्रिक स्पेशल टेस्ट हो गया, determination of capacitance winding to earth and between windings, determination of transient voltage transfer characteristics है, measurement of zero sequence impedance है, शॉर्ट सर्किट विथस्टैंड टेस्ट है, डिटर्मिनेशन ऑफ साउंड लेवल्स है, measurement of harmonics of the no load current हो गया, measurement of power taken by the fans and oil pump and motor, and measurement of insulation resistance to the earth of the winding and और measurement of dissipation factor of the insulation system capacitance, and this reference value for comparison will later measurement in the field, no limitation in the values are given here, ठीक है। That means बोला क्या गया, इसको हम लोग कट भी कर सकते हैं डायरेक्टली, जो लास्ट का स्टेटमेंट था हमने उसको कट कर दिया, ठीक है, आपको, अ, कंफ्यूजन ना हो इसलिए, ठीक है। तो ये होती है हमारी स्पेशल टेस्ट जो हम लोग परफॉर्म करते हैं ट्रांसफार्मर्स के ऊपर, करेक्ट। अभी हम लोग देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा है, What is generalise value of insulation resistance of a transformer winding. ठीक है, एक जनरलाइज्ड वैल्यू क्या रहती है हमारे इंसुलेशन रेजिस्टेंस के ट्रांसफार्मर के लिए, तो वो होना चाहिए 2 मेगा ओम पर किलो वोल्ट। कितना एक जनरलाइज रूल है कि 2 मेगा ओम्स पर किलो वोल्ट के लिए होना चाहिए insulation resistance of a transformer winding. ठीक है, ध्यान में रख लीजिएगा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट अभी हमारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन क्या पूछा गया कि इम्पल्स टेस्ट जो हम लोग परफॉर्म करते हैं ट्रांसफार्मर के ऊपर, वो किस तरीके से कैटेगराइज किया, कैटेगराइज किया जाता है। वो इम्पल्स, इम्पल्स टेस्ट जो रहती है वो टाइप टेस्ट का पार्ट है गाइस। ठीक है, ध्यान में रखना होगा। और ये इम्पल्स टेस्ट हमें क्या बताती है, ये हमारा टाइप टेस्ट हो गया। It is to determine the ability of a transformer to withstand the effect of high unidirectional voltages resembling to the lightning surges. जैसे कि लाइटनिंग सर्ज आता है हमारे, ठीक है, उसको रिजेंबल करने के लिए हम लोग इस इम्पल्स टेस्ट का परफॉर्म करते हैं। ठीक है, सो that हम लोग डिटरमाइन कर सके, पता कर सके कि हमारे ट्रांसफार्मर की उसकी कैपेसिटी है उस लाइटनिंग को झेलने के लिए या नहीं है करके। ठीक है, इसलिए हम लोग इम्पल्स टेस्ट परफॉर्म करते हैं। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, करेक्ट। अब देखिए, हम लोग डायरेक्टली, अ, हाई वोल्टेज को तो विथस्टैंड कर सकता है, लेकिन अगर हम लोग डायरेक्टली इंपल्स आता है, अ, लाइटनिंग का, तो उसको किस तरीके से वो झेल सकता है, किस तरीके से उसको सस्टेन कर सकता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। अब देखिए इसमें क्या है कि हाई वोल्टेज जो रहता है पर्टिकुलर, अ, इन केवी में, तो वो 3.3 केवी के लिए जो इंपल्स वोल्टेज रहता है वेव पीक वैल्यू, तो वो है हमारा 16 केवी। अब ये फि-, फिगर्स जो है आप अच्छी तरीके से एक बार ध्यान रख, रख लीजिएगा। ठीक है, ई बुक के द्वारा भी आप इसको अच्छी तरीके से पढ़ सकते हो। ठीक है, मैं ई बुक इसका अपलोड कर दूंगा हमारे एप्लीकेशन के ऊपर। ठीक है, under the e book section. ठीक है, तो 11 केवी पे आपका 28 केवी, अ, 11 केवी अगर हमारा रेटिंग है तो हम लोग 28 केवी का इंपल्स वोल्टेज रहेगा। तो ये आप एक बार वैल्यू अच्छी तरीके से ध्यान में रख लीजिएगा। हम लोग रिडंडेंटली गो थ्रू नहीं करते, लेकिन ये इंपॉर्टेंट टेबल है जो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं। अब ये क्वेश्चन काफ़ी कवर बनता है एग्जामिनेशन में। ठीक है, what is the colour of fresh silica gel, ये काफ़ी फ्रीक्वेंटली आपको पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, देखिए फ्रेश सिलिका जेल का कलर क्या रहता है, वो रहता है हमारा ब्लू। ठीक है, आपने देखा होगा ये फ्रेश सिलिका जेल है। ठीक है, ये ब्लू कलर में आपको दिख रहा है, और जो इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है, आफ्टर एंटरिंग द मॉइस्चर उसका कलर जो है वो टर्न हो जाता है पिंक के अंदर। ये दोनों ही चीज़ें ध्यान में रखना होगा। ठीक है, और सिलिका जेल जो ये यूज़ किया जाता है कहाँ पे यूज़ किया जाता है, ठीक है, ये ब्रीदर में यूज़ किया जाता है। ठीक है, ये ब्रीदर में यूज़ किया जाता है। ठीक है, और ये क्या करता है, कंट्रोल करता है हमारे level of moisture, it controls the level of moisture, और वो प्रिवेंट करता है वो हमारे इक्विपमेंट के अंदर जा सके। ठीक है, ये हमारा ब्रीदर है। ठीक है, ये हमारा फ्रेश ब्रीदर है ब्लू कलर का, और ये हमारा यूज ब्रीदर है। ठीक है, ध्यान में रख लीजिएगा, रियल लाइफ एग्जांपल बता रहा हूँ, करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, phasing out test is carried out on which of the following transformer. Phasing out test जो है वो कौन से ट्रांसफार्मर के ऊपर हम लोग परफॉर्म करते हैं। ठीक है, काफ़ी सिंपल है, सिंगल फेज पे करते हैं या थ्री फेज पे करते हैं, तो थ्री फेज के ऊपर हम लोग फेजिंग आउट, that means एक फेज अगर हमारा आउट है तो वो टेस्ट जो हम लोग परफॉर्म करते हैं वो हमारे थ्री फेज ट्रांसफार्मर के ऊपर हम लोग परफॉर्म करते हैं। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है, for a transformer short circuit test the dash is generally chosen as the primary side. जो हम लोग ट्रांसफार्मर के ऊपर शॉर्ट सर्किट टेस्ट करते हैं, ठीक है, तो हाई वोल्टेज साइड जो है हम लोग एज अ प्राइमरी साइड इसको कंसिडर करते हैं। देखिए इस केस में होता क्या है कि हाई वोल्टेज वाइंडिंग के अंदर जो रेटेड करंट है वो कम रहता है हमारा, ठीक है, रेटेड करंट कम रहता है as compare to the low voltage winding, ठीक है। हालांकि हम लोग ये शॉर्ट सर्किट टेस्ट हम लोग परफॉर्म कर सकते हैं दोनों भी साइड पे, बट जनरली हम लोग हाई वोल्टेज साइड के ऊपर परफॉर्म करते हैं। क्वेश्चन ऐसा ही बनता है कि शॉर्ट सर्किट टेस्ट या फिर ओपन सर्किट टेस्ट हम लोग कौन से साइड में हम लोग परफॉर्म करते हैं ऑन अ ट्रांसफार्मर। तो ध्यान में रखना होगा कि ट्रांसफार्मर में जो शॉर्ट सर्किट टेस्ट है उस केस में हाई वोल्टेज साइड हम लोग as a primary side choose करते हैं। अब देखिए जो पॉइंट्स मैंने मेंशन कर रखे थे वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट सर्किट टेस्ट है ट्रांसफार्मर के अंदर, वो हम लोग हाई वोल्टेज साइड के ऊपर परफॉर्म करते हैं और इस केस में लो वोल्टेज साइड हम लोग शॉर्ट सर्किट करके रखते हैं, इंपॉर्टेंट है। लो वोल्टेज साइड जो है हम लोग शॉर्ट सर्किट करके रखते हैं। उसी तरीके से ओपन सर्किट टेस्ट जो हम लोग परफॉर्म करते हैं वो लो वोल्टेज साइड पर रहता है और जो हमारा हाई वोल्टेज साइड है हम लोग उसको ओपन सर्किट करके रखते हैं। ये दोनों भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसी में से क्वेश्चन बनता है डायरेक्टली। मैंने इंस्टेड ऑफ क्वेश्चन आपको दोनों भी स्टेटमेंट बता दिया, ठीक है। या फिर आपको इस तरीके से मैच the pair के फॉर्म में कोई भी कॉम्बिनेशन पूछा सकता है, ध्यान में रख लीजिएगा। शॉर्ट सर्किट टेस्ट हम लोग हाई वोल्टेज साइड के ऊपर परफॉर्म करते हैं और लो वोल्टेज साइड हम लोग शॉर्ट सर्किट करके रखते हैं। ओपन सर्किट टेस्ट हम लोग लो वोल्टेज के ऊपर परफॉर्म करते हैं और हाई वोल्टेज साइड जो है हम लोग ओपन सर्किट करके रखते थे। ओपन सर्किट टेस्ट हम लोग किस तरीके से, किसके लिए फाइंड आउट करते हैं, हम लोग शंट ब्रांच पैरामीटर जो रहता है, ठीक है, इक्विवेलेंट सर्किट का, या फिर, आ, या हम लोग कह सकते हैं कांस्टेंट लॉसेज जो हो गए या फिर नो लोड लॉसेज जो है ट्रांसफार्मर में, वो हम लोग फाइंड आउट करने के लिए ओपन सर्किट टेस्ट परफॉर्म करते हैं। शॉर्ट सर्किट टेस्ट जो है हम लोग फाइंड आउट करते हैं कॉपर लॉसेज फाइंड आउट करने के लिए, फुल लोड कॉपर लॉसेज या फिर वेरिएबल लॉसेज जो रहते हैं ट्रांसफार्मर के, उसको फाइंड आउट करने के लिए हम लोग ये, अ, open circuit, short circuit test हम लोग परफॉर्म करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये स्टेटमेंट में, ठीक है। ये हालांकि ये क्वेश्चन, अ, ट्रांसफार्मर में हम लोग काफ़ी कबार पढ़, पढ़ चुके रहते हैं, लेकिन ये आपको Testing and Maintenance में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा short circuit test on a transformer is also known as, it is also known as a impedance test, ठीक है, ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है which of the following conditions are necessary for parallel operation of a transformer. देखिए पैरेलल ऑपरेशन ऑफ ट्रांसफार्मर के लिए कुछ कंडीशंस रहती है रिक्वायरमेंट, तो वह है polarities of the transformer should be same, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। Same voltage rating and same turns ratio, वो भी होना चाहिए, वोल्टेज रेटिंग सेम होनी चाहिए और हमारा टर्न्स रेशियो भी सेम होना चाहिए। All the phase sequence must be same, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है, तो इसमें इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। अब देखिए कुछ नेसेसरी कंडीशंस है और कुछ डिजायर्ड कंडीशंस रहते हैं, ठीक है। नेसेसरी मतलब वो रिक्वायरमेंट है ही उसकी parallel operation of three phase transformer के लिए, तो वो क्या है, polarities of a transformer should be same, same voltage rating and the same turns ratio, हमने सारी चीज डिस्कस कर ली। उसमें क्या है, थर्ड लास्ट पॉइंट है, transformer are having a same phase phase group, phase group जो होना चाहिए ट्रांसफार्मर का सेम होना चाहिए, ठीक है। उस केस में डिजायर्ड कंडीशन में जो एक्स बाय आर रेशियो है वो सेम होना चाहिए हमारा, और परसेंटेज इंपेडेंस जो है वो भी हमारा सेम होना चाहिए, डिजायर्ड कंडीशन है, करेक्ट। अब देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको काफी कबार ये बन सकता है अभी recently. For a parallel operation phase displacement angle between the secondaries of both transformer must be, जो फेज डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, जो एंगल रहता है between secondaries of both transformer, it should be zero. ये काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखने का। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए इस केस में जो है वाई जिगजैग, ठीक है, और जो वाई वाई है ये हमारे डिफरेंट फेजर ग्रुप से बिलोंग करते हैं, इसलिए हम लोग ये पैरेलल ऑपरेशन के लिए परफॉर्म नहीं करते। लेकिन अगर हमारे पास भी ये ट्रांसफार्मर कनेक्शन जो गिवन है, ठीक है, delta delta, delta star star, delta zigzag, इस तरीके से, तो इस केस में जो फेज डिस्प्लेसमेंट रहता है वो जीरो या फिर 180 डिग्री का रहता है, और नीचे के कॉम्बिनेशन के लिए प्लस माइनस थर्टी डिग्री या फिर 180 degree plus minus thirty degree, ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। ये टेबल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि हम कुछ टेस्ट जो है परफॉर्म करते हैं हमारे ट्रांसफार्मर के ऊपर बिफोर कमीशनिंग। उसको ट्रांसफार्मर को हम लोग इंस्टॉल करने से पहले, कमीशनिंग मतलब उसके ऊपर हम लोग नया ट्रांसफार्मर है उसको कमीशन कर रहे हैं, ठीक है, इंस्टॉल कर रहे हैं, तो हम लोग जो कुछ टेस्ट परफॉर्म करते हैं यहाँ पे बताई गई लिस्ट उसके। Overall inspection of control and relay panels, relay panels और कंट्रोल सिस्टम का हम लोग इंस्पेक्शन करते हैं, टेस्ट ऑन रिले, रिलेस के ऊपर टेस्ट करते हैं, voltage ratio with equal tapping and all phases. ये काफ़ी कम चांसेस है कि इसमें से क्वेश्चन बन सके, लेकिन ध्यान में रखिएगा जो हम लोग टेस्ट परफॉर्म करते हैं कि ट्रांसफार्मर को इंस्टॉल करते वक्त ये कुछ लिस्ट ऑफ टेस्ट है, एक बार अच्छी तरीके से पॉज करके पढ़ लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन रिलेटेड, ठीक है। हालांकि ये इसमें से क्वेश्चन बनने के काफ़ी कम चांसेस है, ठीक है, लेकिन अगर आपको रेयरली क्वेश्चन पूछा गया तो इसमें से पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि एक ऐसा temperature, temperature at which vapour above oil surface ignites spontaneously and it is termed as, जो अबव ऑयल सरफेस की जो वेपर रहती है वो डायरेक्टली इग्नाइट होती है, ठीक है, बर्न होना शुरू होता है, ठीक है, तो डायरेक्टली तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, फ्लैश पॉइंट। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। अब देखिए इसमें जो स्लजिंग है, स्लजिंग मतलब आपको क्या है, formation of semi solid hydrocarbons means sludging. आपको ऐसा पूछा जा सकता है कि formation of semi hydrocarbons means dash, आप कुछ तरीके से पॉइंट दे सकते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, स्लजिंग, ठीक है। अब देखिए फ्लैश पॉइंट और आपको फायर पॉइंट में पता होना डिफरेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट। अब इसमें आपको टेम्परेचर भी एग्जामिनेशन में बनता है, ठीक है। फ्लैश पॉइंट क्या है, it is its value should not be less than, उसकी फ्लैश पॉइंट की जो वैल्यू है वो हमारे 160 डिग्री सेंटीग्रेड से कम नहीं होनी चाहिए। और फायर पॉइंट ऐसा टेम्परेचर है कि at which the oil will ignite, oil तो इग्नाइट होता है, बर्न होता है और वो कंटिन्यू करता है बर्निंग, ठीक है, और वो should, it should not be about and it should be about 200 degree centigrade. उसका टेम्परेचर भी दोनों भी ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है। फ्लैश पॉइंट और फायर पॉइंट का क्या डिफरेंस है और टेम्परेचर पर, ये क्वेश्चन ऐसे ही बनते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which I S code is used for maintenance of a transformer. Maintenance of a transformer के लिए कौन सा I S code हम लोग परफॉर्म करते हैं, यूज़ करते हैं, तो वो I S 128, ये काफ़ी एग्जामिनेशन में काफ़ी कबार बनता है। अब देखिए इसके बाद में जो आपको चार्ट परफॉर्म प्रोवाइड कर रहा हूँ ये आपका है maintenance of maintenance schedule of 1000 K V A transformer, 1000 K V A के ट्रांसफार्मर तक, that means up to 1000 K V A transformer का मेंटेनेंस शेड्यूल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, टेबल के फॉर्म में प्रोवाइड कर रहा हूँ, इसको एक बार अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा ज़रूर, ठीक है। इसके अंदर क्या आता है कि हम लोग कुछ इंस्पेक्शन करते हैं, आवरली करते हैं, डेली करते हैं, मंथली, क्वार्टरली, इस तरीके से। उसके अंदर हम लोग क्या क्या चीज़ें इंस्पेक्ट करते हैं और क्या क्या एक्शन हम लोग परफॉर्म करते हैं। जैसे कि हम लोग आवरली करते हैं तो एम्पियर, वोल्टेज और टेम्परेचर चेंज करते हैं, ठीक है।
रेटेड फिगर से हम लोग चेक करते हैं। अगर हमारे पास देख रहा है कि हमारा उसका टेम्परेचर वगैरह ज़्यादा बढ़ रहा है तो हम लोग फैंस को शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है। ये सारे IS code के द्वारा जो भी बताया गया ये हमारा ये हमारा चार्ट है, इसके अकॉर्डिंगली मैं बता रहा हूँ अप टू वन थाउजेंड के वी ट्रांसफार्मर के लिए, ठीक है। उसी तरीके से मंथली हम लोग क्या करते हैं, ऑयल लेवल चेक करते हैं हमारे ट्रांसफार्मर का, ठीक है। तो क्या करते हैं, अगर हमारा लो है तो हम लोग टॉपअप करते हैं नए ऑयल्स के साथ में, उसके जो रेटेड ऑयल है उसके साथ में, ठीक है। क्वार्टरली हम लोग क्या करते हैं, बुशिंग चेक करते हैं, ठीक है। और कुछ पर्टिकुलर क्रैक्स है या फिर डर्ट डिपॉजिट होगा तो उसको हम क्लीन कर दें, अगर क्रैक्स है तो हम लोग उसको रिप्लेस कर लेंगे। उसी तरीके से हाफ ईयरली क्या किया जाता है, नॉन कंजर्वेटर, इसमें क्या रहता है, हम लोग मॉइस्चर चेक करते हैं अंडर कवर और इम्प्रूव करते हैं वेंटिलेशन को अगर हमारा मॉइस्चर ज़्यादा हो रहा है तो, ठीक है। तो ईयरली, उसके बाद में फिर ईयरली और ईयरली में हम लोग क्या क्या चीज़ें इंस्पेक्ट करते हैं, oil in transformer, earth resistance check करते हैं, relays alarm and their circuit हम लोग ईयरली चेक करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन कैसा बनता है, आपको ये माइंड में आ रहा होगा कि हम लोग ये तो सारी चीज़ें टेबल पढ़ रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन कैसा बनता है। आपको ये जो दो टेबल्स हैं, ठीक है, frequency of inspection and inspected rating, ये आपको अच्छी तरीके से ध्यान में रख लीजिएगा। ये इंस्पेक्शन नोट्स और एक्शन रिकॉर्ड ये आपको आपके नॉलेज के लिए ध्यान में रख सकते हो, लेकिन होगा क्या ये भी आपको पूछा सकता है हालांकि, लेकिन क्वेश्चन ऐसा बनता है कि अगर आप आ, कौन से कौन से हम लोग मेंटेनेंस या फिर इंस्पेक्शन किया जाता है हमारे ट्रांसफार्मर के ऊपर, जिससे कि अपने ईयरली पूछा गया which of the following inspection is not carried out yearly, या फिर it is carried out daily, या फिर it is carried out hourly, ठीक है। तो आवरली हम लोग क्या क्या करते हैं, एम्पियर एंड टेम्परेचर चेंज। अब मुझे बताओ हर आवर के अंदर हर घंटे हम लोग क्या हम लोग ऑयल लेवल चेक कर सकते हैं ट्रांसफार्मर का? नहीं, ये फिजिबल भी नहीं है। तो ये हम लोग क्या करते हैं, मंथली करते हैं। ऐसे क्वेश्चन आपको बनते हैं। That means हम लोग जो मेंटेनेंस करते हैं तो जो oil in a transformer it should be check daily, hourly, quarterly या फिर हाफ ईयरली, तो आपको ध्यान में रखना होगा it should be checked monthly. Okay okay yearly क्या करते हैं हम लोग, क्या करते हैं ईयरली ऑयल जो ट्रांसफार्मर के उसके हम लोग डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ चेक करते हैं, ठीक है, और वाटर कंटेंट चेक करते हैं, ठीक है, कुछ स्लजेस है नहीं है, ये हम लोग उसको कंप्लीटली रिस्टोर करने का ही काम ईयरली करते हैं। उसके बाद ये तो हम लोग टेबल पढ़ लिया। उसके बाद में जो दो साल में हम लोग कहते हैं नॉन कंजर्वेटिव ट्रांसफार्मर के ऊपर हम लोग इंटरनल इंस्पेक्शन करते हैं कोर के ऊपर का, और फिल्टर करते हैं ऑयल का अगर हमारे पास उसकी कंडीशन किस तरीके से, और फाइव आवर्स के बाद हमारे पास यहाँ पे बताया गया है कि हम लोग उसको वॉश करते हैं हाउसिंग, ठीक है, और क्लीन ड्राई ऑयल के साथ में, ठीक है। तो ये हमारा कुछ मेंटेनेंस चार्ट हो गया अबाउ कितना है वन थाउजेंड के वी ट्रांसफार्मर के लिए, ठीक है। आपको ये दो चीज़ें फ्रीक्वेंसी ऑफ इंस्पेक्शन और इंस्पेक्शन क्वांटिटी अच्छी तरीके से पढ़ लेने होंगे, क्वेश्चन बनता है यहाँ से, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन अर्थिंग से रिलेटेड हम लोग एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। In case of earthing the cross sectional area of earth conductor shall not be, ये क्वेश्चन डेफिनेटली बनता है गाइस, ठीक है, मैं मार्क करके रखता हूँ, काफ़ी कबार एग्जामिनेशन में आता है। In case of earthing cross sectional area of earth conductor shall not be less than dash. अगर हम लोग कॉपर का कंडक्टर यूज कर रहे हैं और अगर हम लोग गैल्वेनाइज आयरन या फिर स्टील यूज़ कर रहे हैं तो उसका कितना क्रॉस सेक्शनल होना चाहिए। अगर कॉपर यूज़ कर रहे होगे तो सिक्सटीन एम एम स्क्वायर होना चाहिए, और अगर हम लोग गैल्वेनाइज आयरन कर रहे होगे sixteen M M square, galvanise है तो twenty five M M square, ये होना चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोनों भी चीज़ें। सिक्सटीन है तो कॉपर, ट्वेंटी फाइव है तो हमारा गैल्वेनाइज आयरन या फिर स्टील। जो हम लोग अर्थिंग के, अर्थिंग के लिए जो, अ, अर्थ इलेक्ट्रोड का हमारा एरिया कितना होना चाहिए यहाँ पे मेंशन करके रखा है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Maintenance of अंडरग्राउंड केबल्स। मैं आपको बता दूँ ये डायरेक्टली मैंने मेंशन करके रखा है, ठीक है। आपको सेपरेट क्वेश्चन ना देते हुए मैं आपको ट्राई कर रहा हूँ कि कंसाइज क्वेश्चंस के अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकूँ। अंडरग्राउंड केबल्स का हम लोग मेंटेनेंस करते हैं under I S seven four zero four nineteen seventy four. इस केस में क्या होता है कि हाई वोल्टेज टेस्ट हम लोग, uh, in the where in the H V test, uh, the value of voltage between the conductors for A C thirty three hundred volt. इस केस में वोल्टेज का वैल्यू बिटवीन द कंडक्टर्स कितना होना चाहिए हाई वोल्टेज टेस्ट के अंदर। एसी अगर हमारा वोल्टेज है थर्टी थ्री हंड्रेड वोल्ट तो होना चाहिए सिक्स के वी के, ठीक है, आपको ध्यान में रखिएगा। सिस्टम वोल्टेज क्या है बिटवीन कंडक्टर और बिटवीन कंडक्टर एंड शीथ। अब देखिए काफ़ी सारे स्टूडेंट को ये शीथ क्या होती है, आर्मरिंग का क्या मतलब रहता है, सर्विंग किससे बनाई जाती है, इंसुलेशन कौन से कौन से मटेरियल्स का रहता है, कंडक्टर हम लोग किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं, ये पता नहीं रहता है। इसी के लिए मैंने इलेक्ट्रिकल केबल का एक सेशन बना के रखा है, सेपरेट सेशन है, ठीक है। इसमें आपको ये सारी चीज़ें पता लग जाएगी, ठीक है। अगर आपको ये शीथ और कंडक्टर यहाँ पे नहीं समझ में आओगे तो इस सेशन के बाद इस, ये सेशन को जाके देखिएगा इलेक्ट्रिक केबल्स के बारे में, जो भी मैं आपको सेशंस बता रहा हूँ, ठीक है, दीज ऑल आर इंपॉर्टेंट, सारी चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड है और आपको कोई भी स्किप नहीं करना पड़ेगा, काफ़ी कम है। तो उसकी सारी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वन बाय वन दे दूंगा, आप सारी चीज़ें एक बार जाके ज़रूर देखिएगा, ठीक है। काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा के साथ मैंने बनाया है स्पेसिफिकली। अब देखिए मेंटेनेंस ऑफ अंडर, इस क्वेश्चन में क्या क्या ध्यान में रखना है कि मेंटेनेंस ऑफ अंडरग्राउंड केबल किसके अकॉर्डिंगली करते हैं, I S seven four zero four standard के अकॉर्डिंगली। अगर हम लोग हाई वोल्टेज टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं तो बिटवीन कंडक्टर्स है, ठीक है। तो अगर हमारा थर्टी थ्री के वी का वोल्टेज है, ठीक है, तो कितना होना चाहिए ए सी के लिए सिक्स के वी और डी सी के लिए नाइन के वी। उसी तरीके से अगर हम लोग कंडक्टर, देखिए ये हो गया हमारा कंडक्टर, करेक्ट, और ये जो शीथ है, कंडक्टर और शीथ के बीच में इतना, आ, कितना वोल्टेज होना चाहिए इस केस में, ठीक है, तो वो होना चाहिए, अ, three point five K V for thirty three volt और, अ, फाइव के we for, a, D C के लिए, ठीक है। तो ये फॉर एच वी टेस्ट है, हाई वोल्टेज टेस्ट के लिए, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई। ये टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रख लीजिएगा, या फिर ई बुक में भी आप पढ़ सकते हो। नेक्स्ट हमारा various insulating material is used in electrical machine and the, uh, equipment as per the S. हम लोग इंसुलेटिंग मटेरियल यूज करते हैं। अब देखिए मटेरियल की बात करें इलेक्ट्रिकल मशीन्स के अंदर, तो कौन से I S के अकॉर्डिंगली आता है, I S Indian standard twelve, अ, बारह सौ इकहत्तर, ठीक है, twelve hundred seventy one, option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन डेफिनेटली बनता है एग्जामिनेशन में, ठीक है, ये मैं आपको मार्क करके रखा हूँ three star. Which of the type of insulation glass has the maximum enduring temperature up to one twenty degree centigrade. एक सौ बीस टेम्परेचर तक भी वो हमारा इंसुलेशन सस्टेन कर सकता है, ठीक है, मैक्सिमम उसकी एंड्योरिंग टेम्परेचर कैपेसिटी है, तो वो है हमारा क्लास ई। मैंने आपको काफ़ी बार बताया था। अब देखिए नेक्स्ट टेबल में मैं आपको बताने वाला हूँ, ये आपको सीक्वेंस ध्यान में रखना है, ठीक है। आप इसमें मटेरियल्स एक बार अपने ध्यान में नहीं रखे तो भी एक बार का चल जाएगा, लेकिन अब ये सीक्वेंस है ध्यान में रखेंगे। Y A E B F H C, एक बार फिर से पढ़ लीजिएगा, Y A E B F H C. अब टेम्परेचर क्या देखिए ध्यान में रखिएगा, सबसे लोएस्ट टेम्परेचर सस्टेन कर सकता है वो है हमारा class type, class Y insulation, और सबसे हाईएस्ट है वो हमारा क्लास सी, ठीक है। वाई में क्या होता है कि वो 90 डिग्री सेंटीग्रेड तक ही हमारा सस्टेन कर सकते हैं, और उसके अंदर जो मटेरियल्स आते हैं वो इम्प्रिग्नेटेड पेपर्स हो गया, सिल्क हो गया, कॉटन हो गया, V I R, vulcanise natural rubber हो गया, ठीक है, ये हो गया इसके अंदर के मटेरियल। इसको आप अभी पढ़ सकते हो, बट मैं आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू जो बनते हैं क्वेश्चन में वही आपको बताता हूँ, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें भी ऐसा नहीं कि इंपॉर्टेंट नहीं, आपको वो चीज़ें पढ़नी रहती है, ठीक है। ए का क्या हो गया 105, ई का क्या हो गया 120, बी का क्या हो गया 130, एफ का क्या है 155, एच का क्या है 180 डिग्री, एंड सी का क्या होता है 180 डिग्री सेंटीग्रेड के ज़्यादा, बट लेकिन 225 डिग्री सेंटीग्रेड तक ही उसका मैक्सिमम स्टेबिलिटी रहता है, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, ठीक है। अब आप क्या कर लीजिएगा, एक पेन पेपर लेके आप ये सीक्वेंस ध्यान में रख लीजिएगा, Y A E B F H C को एग्जामिनेशन में कैसे भी क्वेश्चन अगर आपको पूछा जाता है कि 120 डिग्री सेंटीग्रेड के लिए, तो आप एक, एक बार नोट डाउन करके इस तरीके से लिख सकते हैं 90, 105, 120, 130, 155, 180 एंड ग्रेटर देन 180, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, if an induction machine is running hot then which और are is a possible cause of phenomena. अब आपको ऐसा क्वेश्चन काफ़ी कवर बन सकता है एग्जामिनेशन में, या फिर जो, अ, टेक्निकल बोर्ड के एग्जामिनेशन दे रहे होंगे पॉलिटेक्निक के, उनके स्टूडेंट्स के लिए भी ये काम में आता है, ठीक है। अगर हमारा इंडक्शन मोटर है उसका टेम्परेचर ज़्यादा जा रहा है तो उसका क्या कारण हो सकता है, ठीक है। ओवरलोड भी हो सकता है, clogged ventilating ducts, ventilating ducts के अंदर धूल आ गए तो भी हमारा हीट डिसिपेशन प्रॉपर नहीं होता है, और शॉर्टेड स्टेटर कॉइल्स भी तो भी हमारा मशीन है वो हॉट रह सकता है, ठीक है। इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। अब देखिए इसके अंदर ट्रबल शूटिंग चार्ट मैं आपको बता रहा हूँ, ये ट्रबल शूटिंग चार्ट आपको सारे मशीन्स के लिए मैं बताने वाला हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक है। सबसे पहले हम लोग DC Machine के लिए, अगर हमारा DC Machine है, ट्रबल शूटिंग मतलब क्या है कि कुछ प्रॉब्लम्स अगर आ रहे होंगे तो हम लोग किस तरीके से उसको रेक्टिफाई करते हैं, किस तरीके से हम लोग ट्रबल शूट कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको हिंदी मीडियम से भी जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए दिक्कत जाती है, इसलिए मैं सारी चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ हिंदी में भी, ठीक है। I try my best कि मैं आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर सकूँ इन डेप्थ, ओके। अगर मशीन हमारी स्टार्ट होने के लिए रिफ्यूज़ हो रही है, इट फेल्स टू स्टार्ट, तो क्या-क्या कारण हो सकते हैं कि हमारा फ्यूज़ है वो खराब, फ्यूज़ ब्लोन ऑफ हो चुका है इसलिए हमारा मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है, या फिर ब्रशेज जो है वो कॉन्टैक्ट नहीं कर रहे हमारे कम्यूटेटर के साथ में। हम लोग किससे बात कर रहे हैं, डायरेक्ट करंट मोटर के, DC मोटर की हम लोग बात कर रहे हैं, ये ध्यान में रख लीजिएगा। फील्ड कॉइल हमारी ओपन हो सकती है, आर्मेचर सर्किट हमारा ओपन हो सकता है, या फिर हम लोग काफ़ी हेवी लोड उसके कनेक्ट स्टार्टिंग में कनेक्ट करके रखा है इसलिए हमारी मशीन स्टार्ट नहीं हो रही, ठीक है। अगर वो hot, uh, run hot, that means उसका, uh, रनिंग के वक्त उसका टेम्परेचर ज़्यादा जा रहा है, तो उसके कारण क्या हो सकता है कि हम लोग उसमें ओवरलोड करके रखा है, आर्मेचर कॉइल हमारे शॉर्टेड है, वेंटिलेशन हमारे ब्लॉक्ड हो गए डस्ट के कारण, डर्ट के कारण, या फिर ब्रशेस हमारे मैग्नेटिक न्यूट्रल प्लेन में नहीं है, वोल्टेज हमारा काफ़ी ज़्यादा है, या फिर शॉर्टेड फील्ड कॉइल्स हमारे शॉर्टेड है, या फिर बियरिंग है वो हमारे खराब हो चुके हैं और उसका ल्यूब्रिकेशन बराबर नहीं होगा, तो भी हमारा मशीन का टेम्परेचर ज़्यादा रह सकता है। नेक्स्ट हो सकता है कि ब्रशेस के ऊपर स्पार्किंग रहता है। आपने देखा होगा कि कभी भी आपको अंदर ड्रिल मशीन वगैरह देखते हो, ठीक है, ड्रिल मशीन में देखते हो, ठीक है, या फिर अगर आप आपका मिक्सीज वगैरह देखते हो, ठीक है, इसके यहाँ पे यहाँ पे पोर्शन में आपको स्पार्किंग देखने को मिलता है, तो वो स्पार्किंग ब्रशेस का और कंप्यूटर का ही रहता है, इस ध्यान में रखिएगा। Commutator and brushes are dirty, उसका कारण हो सकता है कि यहाँ पे स्पार्क हो रहा है ब्रशेस के ऊपर। Brushes may not be in a proper grade, proper grade के अपने ब्रशेस नहीं लगाए होंगे। Spring tension may not be in a proper और it may be high, spring tension हमारा काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। Brushes may be of neutral, there may be open armature coil, commutator may be eccentric, mica may be projecting above copper strip and excessive vibration of the machine, commutating pole winding may be shorted और its connection is reversed. ये कारण हो सकते हैं स्पार्क के, जो स्पार्क हो रहा है हमारे ब्रशेस के ऊपर, ठीक है। अब देखिए मशीन हमारी ये तो हमने डिस्कस कर लिया, हमने मशीन अगर फास्ट रन हो रही है तो उसका क्या कारण है कि हमारा वोल्टेज काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी हाई वोल्टेज हम लोग लगा दिया, उसके कारण हमारा मशीन फाइव हाई रन हो सकता है, ठीक है, उसका फास्ट रनिंग हो सकता है। In case of a compound motor differential connection, shunt field circuit may be open in case of a lightly loaded compound motor, high resistance in a field circuit, इसके कारण ये कारण हो सकते हैं मशीन के फास्ट रन होने के, ठीक है। रन स्लो, अगर स्लो रन हो रहा है तो उसमें क्या है कि अप्लाइड वोल्टेज में भी लो, हमारा जो वोल्टेज हमने अप्लाई करके रखा है वो लो है। मोटर में भी subjected to the overload, overloading हमने करके रखी है। आर्मेचर वाइंडिंग में भी short circuited, brushes may be off the neutral and some of the starting resistance remaining the armature circuit, तो इसके कारण हमारा मशीन रन स्लो हो सकता है। नेक्स्ट है हमारा reduction of gap, reduction of air gap between armature and pole shoe, ठीक है, तो वो है हमारा बेंडिंग ऑफ द शाफ्ट या फिर बियरिंग में भी वॉर्न आउट, ये कारण हो सकता है। अब आपको क्वेश्चन कैसा बनता है ये ध्यान में रख लीजिएगा। क्वेश्चन ऐसा बन सकता है कि अगर which of the possible cause of machine DC machine which is running slow, ठीक है, अगर हमारी डीसी मशीन स्लो रन हो रही तो क्या कारण हो सकते हैं, जैसे हमने क्वेश्चन बताया, ठीक है, अगर हमारा इंडक्शन मशीन जो हमारा हॉट रन हो रहा है तो उसके कारण क्या क्या पॉसिबल कॉज है, हम लोग इंडक्शन मशीन भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ये तो हमने डीसी मशीन देख लिया था, ठीक है। Now we will see the three phase squirrel cage induction motor, squirrel cage induction motor. Squirrel cage आपको पता है, कुछ स्क्वायरल केज इस तरीके से देखते हैं, इसका रोटर का स्ट्रक्चर के नाम भी ही इसका नाम बताया जाता है। अगर वो स्टार्ट होने के लिए फेल हो रहा है, वो हॉट रन हो रहा है, रन स्लो और मोटर वो वाइब्रेट हो रही है, इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं। अगर स्टार्ट हो रहा के लिए फेल हो रहा है, that means it is not starting, तो उसका क्या कारण हो सकता है कि फ्यूजेस ब्लो हो चुके हैं, ठीक है, फ्यूजेस ब्रेक हो चुके हैं, ठीक है, फ्यूजेस अगर कट हो चुके तो स्टार्ट नहीं हो सकता है। ओपन इन वन फेज, एक फेज अगर ओपन है तो भी हमारा स्टार्ट नहीं होगा, या फिर ओवरलोड है उसके कारण वो हॉट रन हो रहा है, दैट मीन्स क्या है उसको ओवरलोड करके रखा है। सेम कुछ यहाँ पे कारण है जो हमने डीसी मशीन में देखे देखे थे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा low voltage, high voltage, over frequency, open stator coil, one phase open, grounded stator, uneven air gap and weird bearing, ये कारण हो सकते हैं हॉट रन होने के, ठीक है। रन स्लो that means क्या, overload, low voltage, low frequency, broken rotor bar, shorted rotor bar, shorted rotor coils, open stator coils and one phase open and incorrect winding connection, ये हो गया इसके स्लो रन का होने के कारण, ठीक है। मोटर वाइब्रेट्स क्या है, half coupling not in the centre और शाफ्ट मिसअलाइंड। मोटर वाइब्रेट की हो रही कि सेंटर जो वो जो शाफ्ट है वो मिसअलाइंड है, उसके कारण मोटर वाइब्रेट हो सकता है, ओके। नेक्स्ट है हमारा रोटर पुली और half coupling it should be unbalance, तो उसके कारण हमारा मोटर वाइब्रेट हो सकता है। ये हमारा ट्रबल शूटिंग चार्ट है किसके लिए, three phase squirrel cage motors के लिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग three phase slip ring induction motor के लिए भी आप इसको पढ़ सकते हो अच्छी तरीके से, ठीक है। Fail to start, run hot, run slow, इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं ये आपको यहाँ पे मेंशन करके रखा है। इसमें क्या हो सकता है कि रन स्लो है, ये आप ध्यान में रख लीजिए, too much resistance at a rheostat. Rheostat में हम लोग यहाँ पे रेजिस्टेंस कर, कनेक्ट करते हैं वाया यूजिंग स्लिप रिंग, ठीक है, क्योंकि हमारे स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर है, ठीक है। इसका भी कारण हो सकता है कि हमारा स्लो रन हो रहा है, ठीक है। ये काफ़ी आप अच्छे तरीके से ध्यान पढ़ लीजिएगा। हालांकि जो कुछ यहाँ पे मेंशन कर करके वो कुछ कुछ कॉमन ही है, आप उसको ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है। अभी हमारा three phase slip ring induction motor में वो runs up slow slowly and over heated at a light load. अगर मशीन हमारा स्लो रन हो रहा है और ओवर हीट हो रहा है लाइट लोड के ऊपर, तो उसका कारण क्या है कि part of a rotor winding is shorted to the motor frame and slip ring is shorted to the motor frame, इसका कारण है। नेक्स्ट कारण क्या है कि मोटर नेक्स्ट हमारा क्या कॉज हो सकता है कि uh, या क्या हमारा फिनोमेना हो सकता है कि motor fails to start under the load and is noise and stator current fluctuate. उसका कारण भी बोला गया कि it broken solder joint on the rotor winding, rotor winding में सॉल्डर जॉइंट ब्रेक हो सकते हैं, उसका कारण एक, या फिर slip ring rotor winding connections और लीड्स, ठीक है। Excessive sparking between brushes and slip ring, यहाँ पे आप देख सकते हो ब्रशेज और स्लिप रिंग के बीच में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्पार्किंग हो रहा है, उसके कारण क्या है कि कंटामिनेटेड है या फिर प्रॉपरली बेडेड है, brushes bind in the brush holder boxes, insufficient pressure of a brushes of a slip ring, तो ये कुछ कारण हो सकते हैं, ठीक है। Slip rings out of round and open in a brush circuit, ये कुछ ट्रबल शूटिंग चार्ट है three phase slip ring induction motor के लिए। आप इसको पॉज करके पढ़ लीजिएगा, हालांकि हमने काफ़ी क्विकली इसको डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब देखिए हम लोग एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। अभी हम लोग आ रहा है जो लास्ट ये कुछ जो चार पांच स्लाइड हमारी बची है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी फोकस करके चलिएगा। अगर आप थक चुके होगे इस सेशन को कंटिन्यूसली देख के, इसको पॉज करके फिर से बाद में देखिए, लेकिन क्वेश्चन को कहीं पे भी स्किप नहीं करना है, क्योंकि हम लोग काफ़ी प्रिसाइजली क्वेश्चन आपको मैं प्रोवाइड कराता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। अब फायर एक्सटिंग्विशर का काफ़ी बड़ा सिग्निफिकेंट रोल है हमारे Electrical Engineering में, काफ़ी कबार वो क्वेश्चन बनता है एग्जामिनेशन में। Fire extinguishers are specifically design in order to tackle. अब देखिए जो बीएमसी के एग्जामिनेशन होने के क्या चांसेस है, उसमें ये क्वेश्चन काफ़ी कबार बन सकता है, ठीक है। जो फायर एक्सटिंग्विशर हम लोग स्पेसिफिकली डिजाइन किए जाते हैं Class F type of fire के लिए, तो उसके अंदर क्या रहता है, उसके अंदर वेट केमिकल्स रहता है। अब ध्यान में रख लीजिएगा, जो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट सिम्बॉल्स लगाए रहते हैं हमारे फायर एक्सटिंग्विशर के ऊपर, अगर ए है, ठीक है, मैं आपको बताने वाला हूँ, ए है, बी है, सी है और एफ है, तो उसके अंदर हमारे पास में water, foam, ABC powder, carbon dioxide, wet chemicals रहते हैं, ठीक है। तो आप देखिए, अगर हमारा इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट है तो उसके लिए हम लोग सिर्फ एबीसी पाउडर और कार्बन डाइऑक्साइड वाला ही हम लोग ये जो फायर एक्सटिंग्विशर है वो यूज़ कर सकते हैं। अब जिसके उसके अंदर में भी डिफरेंट डिफरेंट मार्किंग किए रहते हैं। होता क्या है कि अगर हमारा वाटर एक्सटिंग्विशर है तो उसके ऊपर वाटर लिखा रहता है, फोम है तो यहाँ पे लिखा रहता है फोम, यहाँ पे लिखा रहता है पाउडर, सी ओ टू। अब देखिए इलेक्ट्रिकल के लिए पाउडर और सी ओ टू ही हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने मेंशन करके रखा है टेबल के फॉर्म में, ठीक है। वेट केमिकल हम लोग उसके ऊपर इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट के ऊपर इस्तेमाल नहीं कर सकते, ठीक है। ये क्लास ऑफ फायर होगी। अब नेक्स्ट चार्ट अगर आप पढ़ लोगे तो आपको क्लैरिटी आ जाएगी। दैट मीन्स इस केस में हमारे पास में छः क्लास ऑफ फायर रहती है, class A B C D electrical और एक क्लास एफ रहती है। अब देखिए क्लास ए फायर के अंदर क्या होता है कि कंबस्टिबल मटेरियल जी cause by flammable solid such as wood, paper या फिर फैब्रिक। अगर हमारे वुड जल गया, ठीक है, लकड़ी जल गई, पेपर जल गया, फिर फैब्रिक जल गया, तो ये class A type of fire में आते हैं। अब देखिए class A type of fire में क्या है, ये वाटर बेस हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब क्लास बी में क्या आता है, फ्लेमेबल लिक्विड जैसे कि पेट्रोल हो गया, टर्पेंटाइन या फिर पेंट हो गया, ये अगर आप जल गए तो उस केस में बी में क्या है, हम लोग फोम स्प्रे या फिर वाटर हम लोग इसमें यूज़ कर सकते हैं। क्लास सी में क्या आता है, फ्लेमेबल ग्लासेस हो गया, गैसेस हो गया जैसे कि हाइड्रोजन, ब्यूटेन या फिर मीथेन, ठीक है। क्लास डी फायर में क्या, अब क्वेश्चन ऐसा ही बनता है इसकी क्लास बी में, क्लास सी में, क्लास डी में क्या क्या मटेरियल्स आते हैं, कौन से कौन से मटेरियल्स के कारण आग लगने के आग लगने के चांसेस होते हैं, ये ऐसा मेंशन किया जाता है कि क्लास डी में क्या आता है, combustible materials like chemicals such as magnesium, aluminium या फिर पोटेशियम, ठीक है। और इलेक्ट्रिकल फायर्स पर्टिकुलरली ध्यान में रख लीजिएगा, electrical equipment, once the electrical item is remove the fire changes the classes, ठीक है। और क्या है क्लास एफ फायर्स में क्या है, कुकिंग ऑयल्स हो गया और स्पेशली चीप पैन फायर। अब देखिए इस केस में आप ध्यान में रख लीजिएगा, आपके बेसिक नॉलेज के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे जो सिम्बॉल्स लिखे रहते हैं ए बी सी, ठीक है, एफ, तो आपको ये पता होना चाहिए कि वो पर्टिकुलर एक्सटिंग्विशर किसके लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। वाटर है, फोम स्प्रे है, एबीसी पाउडर है, कार्बन डाइऑक्साइड। आप डायरेक्टली आप वाटर वाला इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट के ऊपर तो डेफिनेटली नहीं लगा सकते हो, ठीक है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट सर्किट करंट रहता है और काफ़ी इंजूरियस रह सकता है person operating to that fire extinguisher. इसलिए हम लोग क्या करेंगे, एबीसी पाउडर या फिर कार्बन डाइऑक्साइड वाला ही इलेक्ट्रिकल कॉन्टैक्ट से लगी हुई आग को हम लोग बुझाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो मार्क करके रखे अच्छी तरीके से ध्यान में रख लीजिएगा, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ओके। यहाँ पे मैंने मेंशन भी करके रखा है कहाँ कहाँ यूज़ किए जाते हैं करके। अब देखिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, <clears throat> नेक्स्ट स्लाइड हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे क्या है, ड्राई पाउडर किसके लिए यूज़ किया जाता है, फोम स्प्रे, ठीक है, वाटर और सी ओ टू किसके लिए यूज़ किया जाता है। अब आप देख सकते हो ड्राई पाउडर में हम अगर हमारा ब्लू कलर का यहाँ पे मेंशन करके रखा है तो हम लोग इलेक्ट्रिकल के लिए यूज़ कर सकते हैं। सी ओ टू के भी हम लोग इलेक्ट्रिकल के लिए यूज़ कर सकते हैं। कौन सी टाइप ऑफ क्लास फायर है उसके लिए हम लोग यहाँ पे मेंशन करके रखा है गाइस, उसी के अकॉर्डिंगली हमें फायर एक्सटिंग्विशर का इस्तेमाल करना रहता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब इससे जुड़ा एक क्वेश्चन काफ़ी कबार एग्जामिनेशन में बनता है, हम लोग क्लोज काफ़ी क्लोज है हमारे सेशन को एंड करते वक्त कि generally pass phrase is associated with the fire extinguisher which guides the correct use of extinguisher in case of an emergency. Question हमने ही बनाया, एक हमारा पास फ्रेज जो है वो यूज़ किया जाता है, काफ़ी बार आपने पास फ्रेज यूज़ किया होगा फायर एक्सटिंग्विशर में, तो उस केस में पी जो है ये पास में क्या सिग्निफाई करते हैं उसको हम लोग कहते हैं पुल। अब देखिए किस तरीके से हम लोग फायर एक्सटिंग्विशर को ऑपरेट करते हैं, एक स्टेटमेंट ध्यान में रख लीजिए, एक फ्रेज पास। पास मतलब क्या होता है, सबसे पहले हम पुल करते हैं, पिन को निकालते हैं, ठीक है, एम करते हैं जहाँ पे हमारे पास में फायर लगी है, स्क्वीज करते हैं, देन स्वीप करते हैं, ठीक है, squeeze the handle and then sweep the nozzle, ठीक है, स्वीप हम लोग उसके ऊपर आग के ऊपर स्वीप करते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पास जो हम लोग फ्रेज एसोसिएट करते हैं फायर एक्सटिंग्विशर के साथ में, तो है हमारे इमरजेंसी के केस में हमारे जो फायर एक्सटिंग्विशर ऑपरेट करते हैं, तो ये हमारी फ्रेज का काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है pass, that means pull, aim, squeeze और स्वीप, ये आपको एग्जामिनेशन में एग्जाम इस तरीके से पूछा जा सकता है, ठीक है। अब ये हो गया हमारा इसका correct answer option B. And the last question of our session is what is contingencies, ठीक है। अब कंटिजेंसीज मतलब क्या होता है एग्जामिनेशन में बनता है गाइस। कंटिजेंसी मतलब होता है कि the list of vague and unforeseen items included in this category. कुछ तरीके से ऐसे आइटम्स रहते हैं कि हम लोग उसको पर्टिकुलर लिस्ट में कैटेगराइज नहीं कर सकते, उसको हम लोग कहते हैं कंटिजेंसीज, ठीक है। कुछ एक्स्ट्रा हमारे पास में कुछ स्पेशल केस वगैरह हो गया, ठीक है, उस केस के लिए हम लोग कुछ अमाउंट को रिजर्व करके रखते हैं या फिर कुछ आइटम्स को रिजर्व करके रखते हैं, वो कंटिजेंसी के अंदर आते हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। तो ये थे हमारे टेस्टिंग एंड मेंटेनेंस से रिलेटेड सारे जो हमने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और Theory चीज़ें डिस्कस की। इसके अलावा भी कुछ चीज़ें अगर पॉइंट्स अगर आपको लगता है कि छूट गई होंगी तो मैं आपको ई बुक के अंदर इंक्लूड कर दूंगा। इसका ई बुक जो है वो जल्दी से जल्दी अपलोड कर दूंगा हमारे Electrical Engineering MCQs के एप्लीकेशन के ऊपर, उसको अच्छी तरीके से पढ़ सकते हो, ठीक है। उसकी भी वैलिडिटी मैं आपको सारी चीज़ें वहाँ पर मैंशन कर दूंगा, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको ये सेशन को गो थ्रू कराना। अगर आपने इसके पहले के सेशन जो मैंने आपको मेंशन कर करके वो भी अगर आपने नहीं देखे हो तो उसको भी जाके देखिएगा। आशा करता हूँ सेशन आपको आपको पसंद आया होगा। आपको हमारे चैनल Electrical Engineering MCQs और COACHIFY- को यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हो। TELEGRAM Channel को चुनिएगा सो that आप जो TELEGRAM Channel से जुड़िएगा सो that हम लोग आप, आपके साथ काफ़ी इंटरेक्टिव डिस्कशन कर सके। एप्लीकेशन को डाउनलोड करेगा और उसके जो सेशन से आपको आई रूल्स और सेंट्रल इलेक्ट्रिसिटी IS Code को यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हो। So guys, thanks for watching this session, have a nice day.